देश में अब तक करीब 178 करोड़ कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। कल 21 लाख से अधिक टीके लगाए गए। 60 वर्ष से अधिक आयु वाले बुजुर्गों और स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को भी वैक्सीन की लगभग दो करोड़ खुराक दी जा चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि केंद्र के निःशुल्क चैनल और राज्यों की प्रत्यक्ष खरीद श्रेणी के माध्यम से राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को कोविड रोधी वैक्सीन की 175 करोड़ तिरसठ लाख से अधिक डोज दी गई है। मंत्रालय ने कहा है कि राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पास अब भी वैक्सीन की 12 करोड़ अड़सठ लाख से अधिक डोज उपलब्ध है। इस बीच देश में कोरोना संक्रमण से मुक्त होने की दर लगभग निन्यानवे प्रतिशत हो गई है। कल लगभग बीस हजार लोग कोविड से मुक्त हुए। इसके साथ ही देश में कोविड संक्रमण मुक्त होने वालों की संख्या बढ़कर चार करोड़ तेईस लाख हो गई है। राजधानी नई दिल्ली में कोरोना संक्रमण की दर कम होने के मद्देनजर कल से निजी चार पहिया वाहनों में यात्रा करने वाले लोगों के लिए मास्क अनिवार्य नहीं होगा। दिल्ली के स्कूल पहली अप्रैल से और ऑफलाइन काम करेंगे। वहीं सार्वजनिक स्थानों पर मास्क नहीं पहनने पर जुर्माना दो हजार रुपए से घटाकर पाँच सौ रुपए कर दिया गया है। इस बीच छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमण की दर एक प्रतिशत से भी कम रह गई है। कल बीस हजार से अधिक सैंपल्स की जांच में एक सौ इक्यावन व्यक्ति संक्रमित पाए गए। प्रदेश में इस समय कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या अठारह सौ सत्तासी है।